तनहु बाटा आयो औरको खुशी को खबर उच्च अदालत बोखर आले पल को बक्षे माँ दियो यस्तो आदेश धूलो जन्जट बाटा पल सहाले पाए मुक्ती पेश करना उच्च अदालत पोखर आले आदेश दिये को खुश जिल्ला अदालत तनहु र जिल्ला अदालत नवल फूरले यसागी उल्लाई पूर्पक्छक लागी थुनामा राखनू बनी आदेश दिये को थियो शो आदेश बिरुद पल सहले सादारन तारेक मा रिया उना पाउनुपर ने मांग कर देई उच्च अदालत मा दुरी छुट्टा छुट्टे निविदन दिये का थिये तरह उच्चले ती दुबै निविदन एक साथ पेश करनू बनी आदेश करेको हो धर्शमीन तपाय हरूला इस्मरन रहो शुटिंग का क्रम मा चीन जान भहे पची विभाह गरने बन्दे फ्रेम को जुटो बहानामा आफुलाई पटक पटक करनी गरेको बनी ती नाबाली गाईकाले फागुन एकारमा तनहुमा पहिलो पटक उजुरी दिये की थिन आफु विरुद्द उजुरी परे पची के दिन फरार रहे का अभिनेता बल साहा फागन पंद्र गते प्रहरी समक्षे आत्मा समर्पन गरेका थिये त्यस पची अधालात मा भयको थुन छेक बहस पची चोई 10 कते तनहुलेच साहलाई पूर्पक चेक लागे थुना मा पठाउने निनाया गरेको थियो अधालात को आदेश पिरुद्द मंगलबार साहले उच्छ अधालात पोखरामा निवेदन दिये का हुन थुना मा राखन गरेको तनहु को आदेश कानुन सम्मात मिसील तत्यकत प्रमार्ठ सम्मात न भयकाले थुना मुक्त गरी सादरन तारेक मा राखेर अनुसंदान गरन निवेदन मा माँ गरेको थुन उच्छ अधालत पोखरा का रजिस्टार स्रिलाल पोडिल का अनुशार साहले तनहुर नवलपुर जिल्ला अधालत को आदेश पिरुत छुट्टा छुट्टे निविदन पेश करे का थिये उच्छ अधालत ले ती दुबाई निविदन एक साथ राखेर सुनवाई गरना आदेश करे को हो अब यो आदेश संगे अब तनहुर नवलपुर को दुबाई केस एक साथ एरी ने भायको चाँ जसका कारन पल्साहा ठुलो जन्जट बाटा मुक्तब भायका चाँ यता यो बलतकार मुद्दा मा पिरित पक्षेले बने आफुलाई पल्साहाले बलतकार न करेको भनी अधालात समच्छ बग पत्र बयान फिरे की छिन पिरित बने कि बालिकाले ने बयान फिरे पची पल्साहा पक्छलाई राहत पुगने देखिये को छा पिरित पक्छले बयान फिरे संगे मुद्दा कमजोर पनी बने को छा तरह यसरी बयान फिर्दा पिरित मातीने कारवाई उनसकने संभावाना पनी रहन छा के साता अगी मात्र जिल्ला अदलत आसामले बलतकार के मुद्धामा पिड़क बनिये का ब्यक्तिलाई सफाय दिरेई पिडित युवतिलाई ने साड़ेत तीन बर्च जेल सजाये तोके कुथियो यसरी अधालत मा बक्पत्र बयान फिरे संगे पाल सहा अब बाहरा आउने सम्भावना पनी वात्ते बड़ेगो चार येति बेला अधालत्ते समेथ दुवे मुद्धा को एक पटक निवन्दन दिन आदेश करी सकेगो चा तपाय को भिचार मा अब नाइक पॉल सहा कउ सब्सक्राइब। झाल झाल सब्सक्राइब गर्नोज ताजा खबर टीवी लाई अन्यो बेल आइकन फुचेर ताजा ताजा वीदियो पाउनोज सब्सक्राइब पहेद लिए तनहु बाटा आयो औरको खुशिको खबर उच्च अदालत बोखर आले पल को बक्षे माँ दियो यस्तो आदेश धूलो जन्जट बाटा पल सहाले पाए मुक्ति आदणिया दर्शबिन नमस्कार तपाय हरुसामू और कोई उटाय स्पेशल वीडियो लिए र उपश्तीद भईशके का छूँ वीडियो शुरू करनू मन्दा गाड़ी यदि तापायले हाम्रो चैनल सब्सक्राइब करनू भायको छैन वरे किरिपया सब्सक्राइब करे दिनू हला नावालिक गाई का बलतकार को अभियो खेबी रहे का अभिनेता पल सहालाई एक साथ निविदन पेश करना उच्छ अदालात पोखर आले आदेश दिये को छो जिल्ला अदलत तनहूर जिल्ला अदलत नवल पूरले यसागी उल्लाई पूर्पक्छक लागी थुनामा राखनू भनी आदेश दिये को छो शो आदेश बिरुदा पल साले साधारन तारेक मा रिया उना पाउन उपरने माग कर देई उच्छ अदालत मा दुरी छुट्टा छुट्टे निविदन दिये का थिये तरह उच्छले ती दुबै निविदन एक साथ पेश करनू बनी आदेश करेको हो धर्शमीन तपाय हरूला इस्मरन रहो शुटिंग का क्रम मा चीन जान भहे पछी विभाह गरने बन्दे फ्रेम को जुटो बहानामा आफुलाई पटक पटक करनी गरेको बनी ती नाबाली गाईकाले फागुन एकारमा तनहुमा पहिलो पटक उजुरी दिये की थिन आफु विरुद्धा उजुरी परे पची के दिन फरार रहे का अभिनेता बाल साहा फागन पंद्र गते प्रहरी समक्षे आत्मा समर्पन गरेका थिये त्यस पची अधालात मा भयको थुन छेक बहस पची चोई 10 गते तनहुलेच साहलाई पूर्पक चेक लागे थुना मा पठाउने निनाया गरेको थियो अधालात को आदेश पिरुद्धा मंगलबार साहले उच्च अधालात पोखरा मा निवेदन दिये का हुन थुना मा राखन गरेको तनहुको आदेश कानुन सम्मत मिशील रत तत्यकत प्रमाट सम्मत नभॉईकाले थुना मुक्त गरी सादरन तारेक मा राखेरे अनुसन्दान गरन निवेदन मा माँ गरेतोच उच्छ अधालत पोखरा का रजिस्टार स्रिलाल पोडिल का अनुसार सालेत तनहुर नवलपुर जिल्ला अधालत को आदेश पिरुत छुट्टा छुट्टे निविदन पेश करे का थिये उच्छ अधालत ले ती दुबाई निविदन एक साथ राखेर सुनवाई गरना आदेश करे को हो अब यो आदेश संगे अब तनहुर नवलपुर को दुबाई केस एक साथ तेरी ने भायको चा जसका कारन पल्साहा ठुलो जन्जट बाटा मुक्तब भायका छन यता यो बलतकार मुद्धा मा पिरित पक्षेले बने आफुलाई पल्साहाले बलतकार न करेको भनी अधालात समच्य बगपत्र बयान फेरे की छिन पिरित बने की बालिकालेने बयान फेरे पची पल्साहा पक्षेलाई राहात पुगने देखे को छा पिडित पक्सेले बयान फिरे संगे मुद्धा कमजोर पनी बने गोछा तर यसरी बयान फिर्दा पिडित मातीने कारवाई उनसकने सम्भावाना पनी रहन चा के साता अगी मात्र जिल्ला अदलत आसामले बलतकार के मुद्धा माँ पिड़क बनिये का ब्यक्तिलाई सफाय दिदै पिडित युवतिलाई ने सारे तीन बर्च जेल सजायर तोके को थियो यसरी अधालत मा बकपत्र बयान फिरे संगे पाल सहा अब बाहरा आउने सम्भावना पनी वात्ते बाड़े को चा येति बेला अधालत्ते समेथ दुवे मुद्धा को एक पटक निविदन दिन आदेश करी सके को चा तपाई को बिचार मा अब नाएक पॉल सहा कईले बाहरा आउन्षन होला तो अनि के पॉल सहाले करणी केस मा सफाय पाउन्षन वात पाउन देनन तपाई लाएक के लाक्स अखिर पया तपाई को बिचार कोमेंट बोक्स मा कोमेंट करे दिनो होला अनि येस ते ही रमाईलोर और रोज अग वीडियो हरी रहने का लागी हामरी यूटूब चैनल सब्सक्राइब करें दिनू होला अदया मैं अभाइब करें सब्सक्राइब गरनों ताजा खबर टीवी लाए और यो बेल आइकन फिचेर ताजा ताजा वीडियो पाउनों सब्सक्राइब गरनों